नमस्कार, आइए आज बनाते हैं sooji upma. इसके लिए एक कटोरी ड्राई रोस्ट सूजी और आधा कटोरी मूंगफली दाना ले लीजिए। उपमा के लिए मोटी सूजी अच्छी होती है, लेकिन घर में जो भी हो उस सूजी से आप उपमा बना सकते हैं। साथ में दो हरी मिर्च, आठ दस करी पत्ते और आधा नींबू ले लीजिए और आधा आधा चम्मच नमक, मिर्च, धनिया, राई और चुटकी भर हींग ले लीजिए। कढ़ाई में दो चम्मच तेल गरम करके मूंगफलियों को धीमी आंच पर फ्राई कर लें। मूंगफली दाने गोल्डन ब्राउन फ्राई हो चुके हैं, अब इन्हें प्लेट में निकाल लें। कढ़ाई में जो गरम तेल बचा है उसमें राई डालें और ढककर क्रेकल होने दें। राई क्रेकल होने पर हींग डालें, साथ में कटे हुए करी पत्ते और कटी हुई हरी मिर्च भी डाल दें। करी पत्ता मिर्च डालने के बाद सूजी डालें और एक मिनट चलाते हुए भूनें। हमें सूजी का चार गुना पानी डालना है, इसलिए चार कटोरी पानी डालें। पानी डालने के बाद सभी मसाले मिलाएं और इन्हें थोड़ा चलाएं। मसालों के बाद इसमें नींबू का रस डालकर अच्छे से मिला दें। कढ़ाई का ढक्कन लगाएं और पाँच मिनट धीमी आंच पर पकाएं। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाकर देखें, sooji upma तैयार है। अब इसमें फ्राई की हुई मूंगफलियाँ मिला दीजिए। मूंगफली डालने के बाद उपमा को अच्छे से मिला लिया है। उपमा का स्वाद बढ़ाने के लिए एक चम्मच देसी घी डाल लीजिए। लीजिए, हमारा sooji upma तैयार है। तैयार उपमा को हरी मिर्च और नींबू से सजाएं और खाने का आनंद उठाएं। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो please like, comment, share, subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।